दोस्तों, मोबाइल एक्सेसरीज के मार्केट में हर रोज नई नई कंपनियाँ अपने नए नए प्रोडक्ट्स को लॉन्च कर रही हैं। इसी कड़ी में UBON ने लॉन्च किया है एक बेस्ट वायरलेस नेक बैंड जिसका नाम है LIGHT UP और जिसका मॉडल नंबर है C L three seven one zero. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ पास में जो बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। इसे अनबॉक्स करने से पहले इसकी कुछ बेसिक फीचर्स और हाइलाइट्स के बारे में बात कर लेते हैं। बॉक्स के ऊपर UBON की ब्रांडिंग, बॉक्स के कॉर्नर पर इसके model number C L three seven one zero को मेंशन किया गया है। यहाँ पर इसके नेम को भी मेंशन किया गया है जो कि LIGHT UP. बॉक्स के नीचे आप देख पा रहे थ्री हंड्रेड आवर्स के स्टैंड बाई टाइम की बैजिंग मिल जाती है। जस्ट उसके नीचे यहाँ पर आप देख पा रहे थर्टी आवर्स के प्ले टाइम की भी बैजिंग मिल जाती है, जिसे अभी हम चेक करेंगे। बॉक्स के साइड में आप देख पा रहे यहाँ पर बैक साइड में मैग्नेटिक ईयरबड्स इसमें प्रोवाइड किए गए हैं, इक्वलाइजर फीचर्स दिया गया है, कंफर्टेबल वियर है, स्पोर्टी डिजाइन है, काफी लाइट वेट की नेक बैंड है। साथ ही साथ टेन एम एम का डायनामिक ड्राइवर इसमें यूज किया गया है, जिससे इसकी साउंड क्वालिटी काफी अच्छी हो जाती है। दोस्तों बात करें इसके प्राइसिंग की तो इसकी जो प्राइस है, एमआरपी है, वो उनतीस सौ निन्यानवे रुपए है, बट जो इसकी रियल प्राइस है उसे मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा और आप इसकी प्राइस को सुन के चौंक जाएंगे क्योंकि इसमें हमें सिक्स मंथ्स की वारंटी मिलती है, साथ ही साथ इक्वलाइजर का फीचर्स भी मिलता है और इस नेकबैंड में पहली बार आरजीबी लाइट का भी यूज किया गया है। तो चलिए बिना किसी देरी के इसे अनबॉक्स करते हैं और करते हैं इसका रिव्यू, देखते हैं कैसा है हमारा ये नेकबैंड, कैसी है इसकी बिल्ड क्वालिटी और कैसी है इसकी साउंड क्वालिटी। दोस्तों बॉक्स के अंदर में मिल जाता है एक थैंक्स गिविंग कार्ड, एक UBON का पाउच जिसमें आप अपने नेकबैंड को कैरी कर सकते हैं, एक USB to type C charging cable और इस केबल की क्वालिटी काफी अच्छी है, तकरीबन एक मीटर का वायर भी इसमें यूज किया गया और ये शानदार सा दिखने वाला नेकबैंड। तो इन सभी को हम लोग साइड में कर लेते हैं और अब बात करते हैं अपने इस नेकबैंड की। दोस्तों हमारा ये नेकबैंड प्योर ब्लैक कलर का और बहुत ही लाइट वेट ये नेकबैंड है, देखने में भी काफी अच्छा लगता है। बात करें इसके कॉलर बैंड की तो बहुत ही फ्लेक्सिबल इसका कॉलर बैंड को यूज किया गया है, बहुत ही फ्लेक्सिबल है और जो इसमें मटेरियल है वो भी काफी अच्छी क्वालिटी का है, इसमें प्लास्टिक मटेरियल यूज किया गया है। बात करें इसके पिलर्स की तो इसके पिलर्स की डिजाइन बहुत ही यूनिक डिजाइन प्रोवाइड की गई, जैसे गेमिंग हेडफोन के या फिर गेमिंग नेकबैंड के जो डिजाइन होती है उसको प्रोवाइड की जाती है, उस तरह इसके पिलर्स को प्रोवाइड किया गया। और जो इसके पिलर की क्वालिटी है वो भी काफी अच्छी है। यहां पर जब आप इसको टच करते हो तो सॉफ्ट टच प्लास्टिक की फीलिंग आती है और काफी अच्छी क्वालिटी फील होती है। इसी पिलर के अंदर के साइड आप यहां पर देख पा रहे हो फोर बटन्स दिए गए हैं, जो कि है मोड चेंज बटन, दूसरा है हमारा volume plus volume minus button और बीच में हमारी पावर ऑन ऑफ बटन। इस पिलर पर हमारी कुछ नहीं दिए गए हैं, सिर्फ UBON की ब्रांडिंग। और दोनों ही पिलर पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यहां पर हमारी LED indicator light sorry RGB light को प्रोवाइड किया गया है। जब अभी इसे मैं ऑन करूंगा तो यहां पर आप देख पाओगे ये लाइट ब्लिंक करने लगेगी। दोनों ही साइड यहां पर एक गैप दिया गया और इसमें सिल्वर कलर की एक डिज़ाइन को प्रोवाइड किया गया है। बात करें इसके वायर की तो इसके वायर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बहुत ही थिक वायर इसमें यूज़ किया गया है और काफ़ी मोटा वायर इसमें यूज़ किया गया है। वायर पे एक टेक्सचर है, जिससे इसकी स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छे हो जाते हैं वायर के। अब बात कर लेते हैं अपने ईयरबड्स की तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो जो ईयर टिप्स है, इसके जस्ट पीछे यहाँ पर UBON का जो लोगो है, उसको प्रोवाइड किया गया है और बहुत ही यूनिक डिज़ाइन के बड्स इसको प्रोवाइड किए गए हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी भी लग रही है देखने में। यहाँ पर आप देख पा रहे हो जो इसका मैग्नेट है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और जो ईयर टिप्स है उसको कुछ डिग्री पर टिल्ट किया गया है, जिससे आपके कानों में काफ़ी कंफर्ट फिट प्रोवाइड करेंगे। तो काफ़ी अच्छा ये ओवरऑल बड्स है। इसका लुक और डिज़ाइन मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी लगी। चलिए अब इसे जल्दी से ऑन करते हैं और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इसकी साउंड क्वालिटी को उसको चेक करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर इस नेकबैंड को मैंने ऑन कर लिया और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर हमारी रेड, ग्रीन और ब्लू कलर की लाइट ब्लिंक कर रही है और बहुत ही प्यारी लग रही है। ये देखने में काफ़ी अच्छा लुक प्रोवाइड करती है इस नेकबैंड को। अब चलिए जल्दी से इसे अपने मोबाइल से कनेक्ट करते हैं। तो मैंने अपने मोबाइल का ब्लूटूथ ऑन कर लिया और यहाँ पर आप देख पा रहे हो UBON C L three seven one zero simply आ गया। इसे अब मैं पेयर कर लेता हूँ अपने मोबाइल से और ये देखिए दोस्तों, ये पेयर का ऑप्शन आ गया और अब ये नेकबैंड मेरे मोबाइल से कनेक्ट हो गया है दोस्तों। तो चलिए इसमें सॉन्ग को प्ले करते हैं और अभी इसकी जो बैटरी परसेंटेज है वो 90 परसेंट है। कनेक्ट होने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो आरजीबी लाइट अभी ब्लिंक कर रही है वो ऑफ हो गई है, यानी अब ये नेकबैंड हमारे मोबाइल से कनेक्ट हो गया है। वाव, जस्ट वाव, बहुत ही अच्छी साउंड क्वालिटी है दोस्तों और काफी अच्छा बेस भी प्रोवाइड किया है UBON ने इस नेक बैंड को। आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, आपने माइक के थ्रू इसका साउंड सुना तो हो सकता है आपको कम समझ में आओ, बट ओवरऑल जो इसकी साउंड क्वालिटी और जो बेस है वो काफी अच्छा है। इसको देखने में भी ये इसका जो लुक है वो काफी प्रीमियम क्वालिटी का लगता है। बात कर लेते हैं अब इनके प्राइसिंग की दोस्तों, तो बॉक्स के ऊपर जो इसकी एमआरपी थी वो उनतीस सौ निन्यानवे रुपए मेंशन की गई थी, बट मुझे मिला है ये मात्र साढ़े सात सौ रुपए का और इसमें सिक्स मंथ्स की वारंटी भी प्रोवाइड की गई। तो अपने प्राइस के हिसाब से इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो काफी अच्छी है, साथ ही साथ इसमें हमें वारंटी मिल जाती है, ये भी काफी खास बात है। अब बात कर लेते हैं इसके चार्जिंग टाइप की। दोस्तों यहां पर जो इसका चार्जिंग पॉइंट दिया गया है वो टाइप सी पॉइंट दिया गया है, जिससे काफी जल्दी ये काफी फास्ट चार्ज हो जाता है। तकरीबन एक घंटे में ये फुल चार्ज हो जाता है। और ये जो बॉक्स के ऊपर मेंशन किया गया था कि थर्टी आवर्स का प्ले टाइम देगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। अगर आप फुल वॉल्यूम पे हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे सॉन्ग को वीडियो को प्ले करते हो तो लगभग बीस से बाईस घंटे का ही नेकबैंड ये बैकअप प्रोवाइड करता है। अगर आप फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट पे वॉल्यूम पर सॉन्ग को वीडियो को प्ले करते हो तो लगभग ये 25 आवर्स का यानी 25 से 26 घंटे का बैकअप ये नेकबैंड प्रोवाइड करता है। तो ओवरऑल अपने प्राइस के हिसाब से ये काफी अच्छा नेकबैंड है। इसका लुक, डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी सब चीज अच्छी है। आप इसे कॉलिंग के लिए यूज कर सकते हो, गेमिंग के लिए भी यूज कर सकते हो, थोड़ा लेटेंसी कम रहती है। अगर आपको सिर्फ बात करना है तो उसके लिए भी आप इस नेकबैंड को यूज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, कैसे लगी मेरी वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।